तो दोस्तों क्या आप भी सूचते हो कि आप अपने Android फोन में ऐसा रिंटोन सेट करो कि हर कोई सुनने के बाद चोग जाए और आपसे request करके पूछे कि आपने कहां से set किया ऐसा रिंटोन हमें भी बताओ हम भी अपने android phone में ऐसा रिंटोन set करना चाते हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हो आज के इस वीडियो में आप लोगों को बिल्कुल unique application के बारे में बताने वाला हो जहां से आप अपने phone में ऐसे रिंटोन को set करोगे कि आपसे सभी लोग जरूर पूछेंगे कि भाई ये कहां से किया हमें भी बताओ हम भी अपने android phone में ऐसा कुछ करना चाते हैं तो अगर आप भी चाहते हो जानना तो उसके लिए आपको सबसे पहले वीडियो को like कर देना है और end तक continue देखते रहना है वीडियो को like कर दिया है तो चैनल को subscribe करके all notification दबा दीजिये ताकि जब नए वीडियो आए तो आप लोगों को notification मिले और आप सबसे पहले मेरी वीडियो देख सको बस इतना सा काम आप लोगों को कर देना है उसके बात क्या करना है एक छोटी सी application को अपने फोन में डाउनलोड करना पड़ेगा तो नीचे description में लिंक मिल जाएगा वहाँ से डाउनलोड कर लोगे जैसे डाउनलोड करके open करोगे तो इस प्रकार से application open हो जाता है तो आप अ application को डाउनलोड करना है यहां से आप अपने फोन में कमल कमल के यहां पर सेट कर सकते हो अभी यहां पर आपको कुछ category देखने को मिल जाएगी जिससे कि यहां पर आपको सर्च का option भी मिल जाता है और यहां पर आप फेडिगरीज देख सकते हो संसेट हो गया ड्रंक हो गया सेट कर सकते हो और आपको पता है जो संसेट का म्यूजिक होता है कितना बेहतरी लगता है सुनने में एक feeling जो होती है दा बहुत प्यारी होती है तो वह भी आप यहां से सिट कर सकते हो का फी यो set कर लेते हैं और यहां पर आपको मिल जाता है यहां पर आप दिस्तों फोन रिंटोन और रिंग्बो और बीच पार्टी बेल टेलफोन जो बेल होता है वह वाला और यहां पर ब्लू इसकाई रिवेल दा म्यूजिक और इसे ही बहुत सारे पियानो का भी अगर आप set करना बहुत सारे मिल जाते हैं जिसे कि यहां पर आपको सर्च का मिल जाता है अगर आपको कोई और म्यूजिक पसंद है तो यहां पर आप वो भी ले सकते हो सर्च वाले बटन पर क्लिक करके आपको सर्च कर लेना है और वहां से आपको मिल जाएगा अब जिसे की funky यहां पर जं परशन मिल जाते हैं, set as return, set as notifications, तो आपको set as return पर click करना, तो आप यहाँ पर click करोगे, और आपके phone में return set हो जाता है, तो इस प्रकार से आप अपने android phone में return को set कर सकते हो, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को like कर देना, चलने लोगो subscribe नहीं किये हो, thanks for watching this video, bye bye and take care.